न्यूटरन्स ठर्डला आप एक प्रेटिकल अक्सर करते होंगे कि एक दिवार है उस दिवार पर आप कोई बॉल है उसे दिवार की तरह फिट करते हैं वो दिवार से टगराती है बॉल और वापस आ जाती है आपने क्या सोचा कि इस दिवार पर जब बॉल ने हिट किया तो क्या हुआ इस दिवार ने इसके मोमेंटम को चेंज कर दिया इसकी स्पीट को चेंज कर दिया इसकी डारेक्शन को चेंज कर दिया बॉल ने दिवार पर एक फोर्स अपलाई किया उस फोर्स के कारण ही इसके मोमेंटम में चेंज हुआ तो क्या अकेला इस बॉल ने ही दिवार पर बल लगाया क्या दिवार ने बॉल पर फोर्स नहीं लगाया अगर कोई स्प्रिंग है उस spring को अगर हम उपर से compress करते हैं तो क्या होगा spring compress पास पास हो जाएंगे spring compress हो जाएगे क्या ही spring उपर को जाना नहीं चाहती ऐसे बहुत ट्वाइव होते हैं कि यह दबाते हैं छोड़ते हैं उपर चले जाते हैं इसका अर्थ यह है कि प्रती एक खिरिया की एक प्रती किरिया होती है जो different bodies पर लगती है जितना force इस ball ने दिवार पर लगाया उतना ही force दिवार ने बॉल पर लगाया अगर दिवार बॉल के कारण force लगा F12 और दिवार के कारण बॉल पर force लगा F21 तो यह दोनों इस दुसरे के एकवल होंगे और अपोजिट होंगे यही Newton's third law of motion है to every action there is an equal and opposite reaction and they act on two different bodies अगर एक गुबारा अप ले हवा भरा हुआ और उसकी हवा निकाल दे उसे छोड़ दे फिरी कर दे तो गुबारा उपर को जला जाएगा एक रॉकेट आपका है उस रॉकेट में क्या है अगर एक क्या होता है नीचे उस गैसेज देते हैं पहले गैसेज का pressure देते है गैसेज नीचे को जाती है और रॉकेट उपर को जाता है इसमें confusion होता है कि हमने दिवार पर ball मारी यानि ये contact force था इन दोनों का contact हुआ हमने spring को push किया तो contact force था तो क्या action reaction force हमेशा contact force के कारण ही develop होते हैं ऐसा नहीं है अगर कोई magnet है उस magnet के पास हम कोई iron का piece रख देते हैं तो iron का piece और magnet की बीच attraction force होगा जितना force magnet iron पर अपनी और लगाएगी उतना ही force iron भी magnet पर अपनी और लगाएगा और magnetic force यह को touch नहीं कर रहे हैं दुसरे को यह non-contact force है contact force यह non-contact force हो action reaction force develop होते है nature में कोई भी force अकेला develop नहीं होता है यही newton's third law है और newton's को third law को second law से भी derive किया जा सकता है पर्त्वी पर जब चलते हैं तो आप पर्त्वी पर बल लगाते हैं लोटा कर पर्त्वी भी आपके पैरों पर उतना ही बल लगाती है उस reaction के कारण ही हम आगे चल पाते हैं पर्त्वी एक action की reaction होती है अगर आप किसी के गाल पर अभी कोई चलत मार दे तो जितना force आप उस पर व्यक्ति पर लगाएंगे ठीक उतना ही force वह व्यक्ति भी आपके उपर लगाएगा यही newton की गती का तीसरा नियम है